नेक्स्ट क्वेश्चन 2017 का सवाल है। क्वेश्चन से the photoelectric threshold wavelength of silver is 3250 angstrom. The velocity of the electron ejected from a silver surface by ultraviolet light of wavelength uh, 2536 angstrom uh, is, वो हमें बताना है कितना होएगा। H की वैल्यू और C की वैल्यू अपने को यहाँ पे दे रखी है। नाउ uh, इस केस में हम अगेन फिर आइंस्टीन की इक्वेशन यूज करेंगे, जहाँ पे हम कहते हैं कि kinetic energy maximum will be equal to H H F minus H F naught. Now इस एच एफ को हम यहाँ पे, क्योंकि हम यहाँ पे लैम्डा से खेल रहे हैं, तो इसकी वैल्यू हम लिखेंगे half m v square will be equal to H F की जगह हम लिखेंगे H C by lambda minus H C by lambda naught. Now इसको अगर एच की वैल्यू सी की वैल्यू रखने की बजाय हम यहाँ पे अपना इजी कैलकुलेशन वाला मेथड यूज़ करेंगे, जिसको हम लिखते हैं one two four double zero divided by lambda minus one two four double zero divided by lambda naught. Alright, और यहाँ पे अपनी v की वैल्यू आ जाएगी। सो नाउ इस केस में जो अपना v की वैल्यू होएगी, इसको लेफ्ट हैंड साइड हुआ आपका half m v square will be equal to one two four double zero आपने कॉमन ले लिया। ऑलराइट, ये आएगा आपका वन फाइव, जो अपने को डेटा दे रखा है वो है two five three six minus one by यहाँ पे बनेगा अपना three two five zero, three two five zero. Alright, अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगा आपका लेफ्ट हैंड साइड बना half m v square will be equal to one two four double zero multiplied by ये आएगा थ्री टू फाइव ज़ीरो माइनस, इसमें से आप ये जब करेंगे तो छत्तीस, पचास में से छत्तीस गए चौदह, सेवन वन फोर, ठीक है, हाँ, divided by two five three six multiplied by three two five zero, ये आपकी वैल्यू आएगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। नाउ इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट को आपको ऐसा यूनिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ऐसा यूनिट में कन्वर्ट करने के लिए आप यहाँ पे लिखेंगे multiplied by one point six into ten to power minus nineteen, ये आपको अब वैल्यू जूल में आ गई। तो इसमें v की जो वैल्यू है वो आ जाएगी two multiplied by one two four double zero multiplied by seven one four, यानी कि one point six into ten to power minus nineteen divided by two five three six multiplied by three two five zero multiplied by, इसका मास से आप डिवाइड करेंगे, मास की जो वैल्यू आएगी वो आप लिखेंगे nine point one into ten to the power minus इकतीस, और v निकालने के लिए आप इसका अंडर रूट ऑल लेंगे ना। इसको कैलकुलेट आपको एग्जाम में करना पड़ेगा, थोड़ी सी यहाँ पे मैथमेटिकल कैलकुलेशंस की थोड़ी सी प्रैक्टिस चाहिए। इसको जो हम सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू बुरी नहीं आती है, वैल्यू आ जाएगी six into ten to the power five metre per second approximately ये वैल्यू हो जाएगी। ना यहाँ पे अगर जो चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं उसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि option number D is the right answer. लेकिन अगर आप अपने ऑप्शंस को ध्यान में देंगे तो ऑप्शन नंबर ए जो दिया हुआ है वो है zero point six into ten to the power zero point six into ten to the power six metre per second. So वो ऑप्शन भी आपका सही है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए और डी दोनों इस केस में सही हो जाएंगे आपके।